हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class-12 physics NCERT chapter one में आज का टॉपिक है प्यारे भाइयों, एक समान आवेशित अनंत समतल चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की गणना करनी है और एक गास के अनुप्रयोग का Part-2 है। गास के अनुप्रयोग में पहला वीडियो हमने देखा था प्यारे भाइयों, एक अनंत लंबाई का चालक तार था, है ना, उसमें हम किसी भी बिंदु पर तीव्रता की गणना कैसे करते हैं उस पर हमने एक वीडियो बनाया है। और कुछ बच्चे हमेशा यही कहते हैं कि सर ये वीडियो अपलोड करो, विद्युत फ्लक्स का वीडियो अपलोड करो। तो प्लीज़ मेरे भाइयों एक बार आप लोग चैनल पे जा करके, है ना, प्लेलिस्ट विजिट कर लो, वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सी वीडियो अपलोड है, कौन सी वीडियो अपलोड नहीं है। ओके, तो चलिए आज शुरू करते हैं। आपको दिख रहा है ये, आपको ये, ये आपके पास मान लीजिए ए बी सी डी एक समतल चादर है और इसी समतल चादर के कारण हम तीव्रता की गणना करेंगे कि कितनी तीव्रता होगी इस समतल चादर के कारण। तो सबसे पहले अपन क्या मानेंगे कि ए बी सी डी एक समतल चादर, जैसे हम इसको मान लेते हैं ए वी और यहाँ पे सी और यहाँ पे डी। ए बी सी डी एक समतल चादर है और समतल पर जब आवेश का वितरण होता है तो एक पृष्ठ का आवेश वितरण कहलाता है और जिसके कारण वो बन जाता है पृष्ठीय आवेश घनत्व, जिसे सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं। छोटे छोटे जो पॉइंट आएंगे प्यारे भाइयों उनको भी समझते चलना है कि जैसे कोई पास, कोई आपके पास समतल है और समतल, समतल पर जब आवेश का वितरण होगा तो वो पृष्ठ कहलाएगा और पृष्ठ प्यारे भाइयों पृष्ठ के कारण उसे हम पृष्ठीय आवेश घनत्व कहते हैं। मतलब इस समतल चादर का पृष्ठीय आवेश घनत्व कितना होगा प्यारे भाइयों, तो सिग्मा होगा, जिसे आप समझ गए कि ये पृष्ठ है। और जब आवेश का वितरण किसी पृष्ठ पर होता है, किसी समतल पर होता है, तो वहां पर भैया प्रति एकांक क्षेत्रफल पर उपस्थित, यानी प्रति एकांक पृष्ठ या क्षेत्रफल पर उपस्थित जो आवेश की मात्रा होती है प्यारे भाइयों, उसे कहते हैं पृष्ठीय आवेश घनत्व। चीजें क्लियर है? तो इस समतल के कारण इसका पृष्ठीय आवेश घनत्व कितना हो जाएगा, सिग्मा हो जाएगा। अब हम मान के चलते हैं इसके सेंटर पॉइंट से, यहाँ पर एक सेंटर पॉइंट है, सेंटर पॉइंट से आर दूरी पर एक बिंदु पी है, इसके अपोजिट में यदि माने तो ये भी आर दूरी पर पी डैश है। चाहे हम इधर तीव्रता की गणना करें चाहे इधर तीव्रता की गणना करें, बराबर ही होता है। तो हम क्या करते हैं प्यारे भाइयों कि सेंटर पॉइंट से आर दूरी डिस्टेंस इधर लेते हैं और इधर लेते हैं, ठीक है, चीजें क्लियर है। दोनों साइड हम एक छोटा सा बेलन की कल्पना कर लेते हैं। जैसे आपके पास एक बेलन दिख रहा होगा, ये आपको पूरा बेलन दिखेगा, पूरा यदि मिला दिया जाए तो बेलन दिखने लगेगा। अब होता क्या है, जैसे समतल चादर है, समतल चादर इस प्रकार से रखा हुआ है, तो इधर भी आवेश की तीव्रता और इधर भी, इसी कारण प्यारे भाइयों यहाँ पर जो समतल चादर है वो इधर भी तीव्रता प्रदर्शित करेगी और इधर भी तीव्रता प्रदर्शित करेगी।
जैसे मैं एक बार कागज के माध्यम से समझाते हैं कि मान लीजिए ये समतल है, ये आपको कागज दिख रहा है ना, ये तल है, तो इस पर पूरा प्लस आवेश यदि उपस्थित है तो एक तीव्रता इधर भी और एक तीव्रता इधर भी होगी, मतलब दोनों साइड इधर भी और इधर भी। तो इसी प्रकार ये समतल है, ये आपको कागज का समतल दिखाई दे रहा है ऐसा है ना, इसके इस साइड पे और इस साइड, दोनों साइड इसकी तीव्रता की दिशा होगी। वही प्यारे भाई जो ई दिख रहा है इधर भी और इधर भी, ये ई है। चीजें क्लियर हो गया। मतलब ए बी सी डी आपके पास एक क्या है, ए बी सी डी आपके पास एक समतल है, इसकी जो तीव्रता की दिशा इधर भी है और इधर भी है। इसी कारण से सेंटर पॉइंट से आर दूरी पर एक बिंदु पी इधर और इधर हमने पी डैश ले लिया है, ताकि तीव्रता ज्ञात करने में कोई दिक्कत ना हो सके कि टोटल तीव्रता कितनी होगी। तो प्यारे भाइयों हम यदि बात करें तो ये जो पूरा क्षेत्र है ये इतना ही भाग घेरता है समतल चादर का, इतना ही भाग घेरता है, पूरे भाग के लिए हम नहीं करना करेंगे, केवल इतना ही भाग घेरता है। तो यहाँ से, यहाँ से पूरा आपका एक क्या बन जाता है, क्या बेलनाकार भाग बनता है। और बेलनाकार भाग में मुख्य रूप से तीन पृष्ठ आपको दिखाई देंगे। एक तो आपका ये, ये वाला गोलाकार यानी पृष्ठीय है ना, और एक आपका ये गोला पृष्ठ होता है, ठीक है, और एक पूरा वक्र पृष्ठ होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं इसके पहले भी जब बताया था तो ये हो गया आपके पास, क्योंकि भैया गास के प्रमेय के अनुप्रयोग में बंद पृष्ठ तो बनाना पड़ेगा, बिना बंद पृष्ठ के हम गणना ही नहीं कर सकते। और ये गास का, गास के प्रमेय का अनुप्रयोग है और अनुप्रयोग में हम तो बंद पृष्ठ का यूज करेंगे ही करेंगे। तो फिर से समझाता हूं, ये आपके पास बेलन है, बेलन में तीन पृष्ठ हो जाते हैं, एक इधर से है ना, और एक इधर से, और एक ये पूरा, एक पूरा भाग, ये पूरा वक्र पृष्ठ। ये आपके पास वृत्तीय पृष्ठ है, दोनों ओर देख सकते हैं, एक ये भाग और एक ये भाग, दोनों साइड वृत्तीय पृष्ठ है और ये पूरा का पूरा वक्र पृष्ठ है। चीजें क्लियर है, वक्र पृष्ठ है और इधर का और इधर का ये वृत्तीय पृष्ठ है और ये पूरा का पूरा वक्र पृष्ठ है। चीजें क्लियर। तो तीन भाग हो जाते हैं किसी भी बेलन के। तो यहां पर ये पूरा बेलन है, इसके तीन पृष्ठ हो गए प्यारे भाइयों, एक आपका ये और एक आपका ये और एक आपका वक्र पृष्ठ। इतना क्लियर हो गया। अब थोड़ा सा बेसिक तो हम पहले समझा के ही रहेंगे, तभी आपको गणितीय व्याख्या कराएंगे। जैसे तीव्रता की दिशा इधर है और इधर है, ठीक है, और यदि पृष्ठ में यदि क्षेत्रफल तीव्रता की दिशा, भैया मैं यहाँ पे ऐसा लगाता, देखो इधर ही तीव्रता की दिशा और इधर, लेकिन जो पृष्ठ का क्षेत्र है ये ऊपर की ओर होगा, पृष्ठ की दिशा है, ये क्षेत्रफल की दिशा जो होगी ऊपर की ओर होगी, तो कितने डिग्री बनाएगा, 90 डिग्री, यानी वक्र पृष्ठ के साथ 90 डिग्री कोण बनाएगा। अच्छा, अब इसके बात करता हूं, इसकी दिशा इधर होगी और तीव्रता की भी दिशा इधर है, इस पृष्ठ की दिशा इधर होगी, तीव्रता की भी दिशा, तो यहां पर जो बनेगा, यहां पर बनेगा 0 डिग्री, यहां पर भी बनेगा 0 डिग्री, लेकिन इस पूरे पृष्ठ में 90 डिग्री का निर्माण होता है। फिर से समझो, ये आपके पास पृष्ठ है, इस पृष्ठ की जो वक्र पृष्ठ की दिशा ऊपर की ओर होगी और एक नीचे की ओर होगी, तो ये तीव्रता की दिशा इस प्रकार से, लेकिन पृष्ठ की दिशा ऊपर की ओर और नीचे की ओर, तो 90 डिग्री, और जहां पे 90 डिग्री बन गया तो वहां पर फ्लक्स जीरो हो जाता है। वो भी हम फार्मूला करके निकाल के दिखाएंगे कैसे होता है जीरो, समझ पा रहे हैं। तो जहां भी पृष्ठ, पृष्ठ के दिशा और विद्युत क्षेत्र की दिशा एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो जाएं तो वहां पर विद्युत फ्लक्स पूर्ण रूप से शून्य हो जाता है।
लेकिन जहां समांतर या एक ही दिशा पे होता है प्यारे भाइयों, वहां पर जो तीव्रता है तो क्या हो जाता है, वहां पर अधिकतम तीव्रता होती है शून्य, अ, मतलब फ्लक्स का मान जो होता है वहां पर अधिकतम होता है, शून्य नहीं होता। लेकिन जहां पर 90 डिग्री कोण बनता है, क्षेत्रफल और यानी क्षेत्र की दिशा और तीव्रता की दिशा के बीच में जो 90 डिग्री बनता है वहां पर फ्लक्स शून्य होता है, और जब 0 डिग्री बनता है तो वहां पर फ्लक्स अधिकतम होता है। तो आगे अपन लिखना क्या प्यारे भाइयों, यहाँ पर थोड़ा सा देख सकते हैं कि ए बी सी डी एक आवेशित अनंत समतल चादर है जिस पर पृष्ठीय आवेश घनत्व सिग्मा है। मैंने कहा एक पृष्ठ की बात तो सिग्मा है आवेश घनत्व, इससे आर दूरी पर एक बिंदु पी है, यहाँ पर आर दूरी पर बिंदु पी है जिस पर हमें तीव्रता की ज्ञात करनी है। लेकिन प्यारे भाइयों हम यदि बात कर लें कि आर डैश पर एक दूसरी ओर, यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ दूसरी ओर, दूसरी ओर आर डैश पर बिंदु या आर, आर दूरी ही मान के चलते हैं, आर बिंदु पी डैश है, तब ये आर और आर टू आर मान लेते हैं, तब टू आर लंबाई का पी पी डैश, एक ये पी और इधर पी डैश देख सकते हैं, अक्ष के अनुदिश अक्ष में एक बंद पृष्ठ की कल्पना करते हैं, बंद पृष्ठ की कल्पना करते हैं। भैया बंद पृष्ठ जब तक नहीं होगा तब तक हम गास के प्रमेय लगा ही नहीं सकता, कल, अ, नहीं लगा सकते हैं। कल्पना करते हैं, बंद पृष्ठ की हमने कल्पना कर ली, तीन पृष्ठ बनेगा प्यारे भाइयों, ठीक है, इतना क्लियर हो गया, जो कि गास पृष्ठ की भांति कार्य करेगा, ऐसा भी लिख सकते हैं, जो कि गाउसीय पृष्ठ, गाउसीय पृष्ठ के भांति कार्य करेगा, कार्य करेगा। जितना मैं बोला उतना मैं यहां पर लिख दिया भैया, इसमें दिक्कत क्या है, बहुत सिंपल तरीके से आप लिख सकते हो। इतना क्लियर प्यारे भाइयों, इतना समझ में आ गया। अब मैं यदि आपसे कह दूं कि ये जो वक्र पृष्ठ है, अभी इस पृष्ठ और इस पृष्ठ को छोड़ दे रहा हूं, कि बेलनाकार भाग के जो वक्र पृष्ठ है, जो पृष्ठ है वो विद्युत क्षेत्र के समांतर है, ये जो पृष्ठ है वो विद्युत क्षेत्र के समांतर है, लेकिन पृष्ठ की दिशा क्षेत्र के लंबवत होगा। मैंने बताया ना कि पृष्ठ की दिशा यदि ऊपर और नीचे, एक इधर और एक ऊपर, तो यहां पर कितने डिग्री बन जाएगा, 90 डिग्री। तो जो पृष्ठ है यानी बेलन का जो वक्र पृष्ठ है वो विद्युत क्षेत्र के समांतर है। तो यहां पर आपको लिखना है कि बेलन का वक्र पृष्ठ, बेलन का वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठ तीव्रता के समांतर है। क्या भैया, तीव्रता के समांतर है। और जब समांतर है तो कोण कितना डिग्री बनेगा, पृष्ठ की दिशा में 90 डिग्री बने। देखो पृष्ठ समांतर है तीव्रता की, लेकिन पृष्ठ की दिशा हमेशा लंबवत होगी। क्यों, मैंने फिर से यहां पे समझाने की कोशिश, ये पृष्ठ है, ये पृष्ठ ये और ये तीव्रता, ये समांतर है, लेकिन इसकी जो दिशा है ऊपर की ओर होगी और नीचे की ओर होगी, पृष्ठ की दिशा, तब कोण कितना बनेगा, 90 डिग्री। अतः उससे गुजरने वाला, क्या भैया, गुजरने वाला, अतः उससे गुजरने वाला कुल वैद्युत फ्लक्स, कुल वैद्युत फ्लक्स, थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे आप लोग, कितना होगा, E इंटू डी एस। यहां पर थोड़ा सा आप समझेंगे, E इंटू डी एस। यदि मैं बात करूं इसके तोड़ने की तो E D S cos 90 degree, और तब प्यारे भाइयों कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। क्लियर, फ्लक्स कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। अब हम बात करेंगे किसके, अब दोनों पृष्ठ के। तो यहां पर मान के चलते हैं दोनों जो आपका बेलन का पृष्ठ है उसका क्षेत्रफल कितना है, कितना क्षेत्रफल मान के चलेंगे, कैपिटल ए माना मानकर चलेंगे। ठीक है, अगले पेज पर चलते हैं प्यारे भाइयों, यहाँ पर थोड़ा सा माना मान के चलेंगे, माना बेलनाकार, बेलनाकार भाग के दोनों सिरों, के दोनों सिरों, दोनों सिरे भैया है ना, सिरों के वृत्तीय पृष्ठ, वृत्तीय पृष्ठ का क्षेत्रफल, का क्षेत्रफल कितना है, क्षेत्रफल ए है। इतना क्लियर, क्षेत्रफल कितना ए है। तब, तब दोनों पृष्ठों से गुजरने वाला, गुजरने वाला संपूर्ण, संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स, वैद्युत फ्लक्स कैसे होगा, संपूर्ण की बात कर रहा हूं, संपूर्ण तो दो पृष्ठ हैं प्यारे भाइयों, तो एक आपका हो जाएगा E इंटू ए, ये वेक्टर के रूप में बता रहा हूं, ठीक है, एक के लिए हो गया, दूसरे के लिए हो जाएगा ई, भैया क्षेत्रफल ए है तो ए मानकर चलते हैं, यदि डी एस होता तो डी एस मान के चलते हैं, सिंपल है। अब यदि इन दोनों को तोड़ा जाए प्यारे भाइयों तो ये हो जाएगा E A cos zero degree, मैंने पहले ही बता दिया था जीरो डिग्री बनेगा E A cos zero degree. तब प्यारे भाइयों कॉस जीरो का मान कितना होता है, कॉस जीरो का मान होता है एक, तो बनेगा E A plus E A equal to, चाहे ए ई कर दें चाहे ई ए कर दें, ई ए कर देते हैं। इतना हो गया, ये फ्लक्स हो गया आपके पास, ये फ्लक्स है, कुल फ्लक्स है आपके पास, फाई ई का मान आया आपके पास, फाई ई, कुल वैद्युत फ्लक्स आ गया। इतना क्लियर है। अब हम आगे चलेंगे किसके प्रमेय से, गाउस के प्रमेय से, गाउस के प्रमेय से। गाउस का प्रमेय क्या कहता है, phi E equal Q upon epsilon naught. तो समीकरण एक और दो हम दे सकते हैं इसको, समीकरण एक इसको, समीकरण दो। फिर आप क्या कहोगे, समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से। चलो भैया फाई ई फाई ई है, दोनों को कंपेयर कर दो तो ये आपके पास ये क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट है और यहाँ पर कितना टू ई ए। हम यहाँ से आपसे कहें कि ई का मान निकालो तो थोड़ा सा एक और फार्मूला आपको यहाँ पे बता दूं कि चूंकि पृष्ठीय आवेश घनत्व, चूंकि पृष्ठीय आवेश घनत्व, पृष्ठीय आवेश घनत्व सिग्मा इक्वल कितना होता है क्यू अपान क्षेत्रफल यानी ए पर। तो यहां से यदि मैं कह दूं क्यू बराबर तो कितना हो जाएगा, सिग्मा ए हो जाएगा, सिग्मा ए हो जाएगा। तब, तब भैया यहाँ पे क्यू का मान रखो sigma A upon epsilon naught to two E A. अच्छा ए से ए कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास कितना बचा, sigma upon epsilon naught to two E. और इससे हम ई का मान निकालना चाहें, ई का मान टू का क्या हो जाएगा, पक्षांतर हो जाएगा, तो sigma upon two epsilon naught हो गया। और यही अभीष्ट व्यंजक है, आगे लगाने की जरूरत नहीं है, यही अभीष्ट व्यंजक है, यही अभीष्ट क्या है, व्यंजक है। प्यारे भाइयों कंप्लीट हो गया। ये किसके कारण आया, एक आवेशित अनंत समतल चादर के कारण तीव्रता की गणना आ चुकी है। कंप्लीट प्यारे भाइयों, आशा और उम्मीद है कि ये आप लोग पूरा समझ गए होंगे। और चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लिया करें, ये रहा। और इसका यदि विधिवत नोट्स लेना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट करें। मात्र हंड्रेड रुपये में वन सब्जेक्ट आपको बेहतरीन हैंड रिटन नोट्स दे दिया जाएगा। आप बेहतरीन तैयारी भी करते रहेंगे और ऑल चैप्टर के नोट्स विधिवत आपको मिलेंगे। ओके, तो स्क्रीनशॉट ले लें प्यारे भाइयों, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नए हैं तो, और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। इतना तो हेल्प बनता है प्यारे भाइयों कि यदि आप लोग थोड़ा सा मेरा हेल्प करेंगे तो आप लोगों का भी अपन है ना भरपूर मेहनत करेंगे और आप लोगों के भरपूर सहयोग करेंगे। ओके, चलिए तो आगे स्क्रीनशॉट ले लें और ये हो जाता है आपका कंप्लीट। तो चलिए भैया मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।